नमस्कार दोस्तो आज आपको बताएंगे इस वीडियो में Accountancy and Book Keepings Related Most Important MCQ ये हमारी PDF No.7 है इससे पहले मैंने आपको 6 PDF प्रवाइट कर दिया है आपने पहले किसी 6 PDF नहीं देखा है तो हमारे चैनल पर आ करके पहले वाले 6 वीडियो भी आप लोग देख लिजेगा क्योंकि काफी important questions यहाँ पर आपको provide किये गए है जो कि आपके आने वाली UPPCL, UPRNL या किसी भी banking exam में पूछे जा सकते है Especially अगर आप commerce के student है तो ये सभी question आपको पता होना चाहिए Mostly आपको हम जो question आज provide करेंगे वो related होगा Bill of Exchange से संबंदित जो कि आपके UPPCL और UPRNL के syllabus में दिया हुआ है अगर आप syllabus देखे होंगे तो वहाँ पर आपको topic दिखा होगा Bill of Exchange Win मैं विपत तो maximum question इस वीडियो में आपको हम उसी से related बताने वाले हैं तो आए दोस्तों वीडियो की सुरुवात करते हैं जैसा कि आप सभी को पता होगा Start हम करते हैं अपने Rapid Revision से ठीक है जिसमें हम आपसे कुछ True-False पूछते हैं और आप लोग हमें comment करके बताते हैं तो पहला True-False है विनमें विपत्र लिखित एवं शर्त रहित होता है The bill of exchange is written and unconditional ये True होगा या False होगा जल्दी से comment करके बताएं विनमें विपत्र लिखित एवं शर्त रहित होता है तो ये दोस्तों हो जाएगा आपका True ठीक है न विनमें विपत्र जो होता है वो लिखित और शर्त रहित होता है Next question अगला True-False है अनुग्रह विपत्र बिना किसी वियापारिक सौधे के लिखे जाते हैं यहां पर आपका right answer होगा True ठीक है ये भी आपका हो जाएगा True जल्दी से बढ़ेंगे अपने question number 3 पर, rapid revision, तीसरा question बोल रहा है, win में विपत्र का बेचान किया जा सकता है, bill of exchange can be sold, true या false, क्या होगा दोस्तों यहाँ पर, तो तीसरा question आपका हो जाएगा, true, ठीक है, win में विपत्र का बेचान किया जा सकता है, बिल्कुल सही है, true हो जाए को दी जाने वाली रकम ब्याज कहलाती है, the amount paid to the notary public for their services is called interest, notary public को उनकी सेवाओं को दी जाने वाली रकम ब्याज कहलाती है, दोस्तों यह आपका हो जाएगा, false, ठीक है ना, यह वाला आपका fourth वाला हो जाएगा, false, और आज इस PDF का last rapid revision, last question है true, false का, इसके बाद आपको हम बताएंगे most important MCQ, win मैं bill का बेचान करने वाला व्यक्ति प्रिश्ठांकिती कहलाता है, the person selling the bill of exchange is called the endorser, true or false, false, यह होगा दोस्तों, false, ठीक है न, चलिए आज का true false इतना ही था, अब बढ़ेंगे अपने MCQs पर, यह सभी question most important है, बिल्कुल भी question को मिस्मत करिएगा, सभी question को ध्यान से देखिएगा, यहां पर देखिए आपको पहले ही बता दिया था, bill of exchange related question प्रोवाइट किये जाएंगे, और यह आपका syllabus में सामिल किया गया है, UPPCL और UPRUNAL, इसके syllabus में सामिल किया गया है इस topic को, तो ध्यान से देखिएगा सभी question और maximum question इस topic से पूछे गए हैं, उसमें maximum question bill of exchange से आया हुआ है, आज का पहला question, विन्वे विपत्र लिखा जाता है, the bill of exchange is written as, पहले तो आपको यही पता होना चाहिए कि विन्वे विपत्र किसके द्वारा लिखा जाता है, लेंदार द्वारा, देंदार द्वारा, विदेशी वियापारी द्वारा, अंश से याद कलिजे, विन्वे विपत्र लिखा जाता है, लेंदार के द्वारा, चलिए बढ़ते हैं अपने चल्दी से next question पे, दूसरा question आपके सामने आच चुका है, विपत्र का निकराई कराना आवश्यक है, निकराई मतलब होता है cleared, it is necessary to get the bill cleared, जब उसका अनाधरन होता है जब उसका नवीनी करण होता है, जब उसका बेचान किया जाता है, उपर्यूग तुमें सभी, विपत्र का निकराई कराना आवश्यक है, इसका सही आंसर होगा दोस्तो, बी वाला, ठीके न, बी वाला यहाँ पर सही हो जाएगा, जब उसका नवीनी करण होता है, अगला question है, the right to receive the payment of the bill of exchange on the due date is called, विपत्र का लेखक प्राप्त करता, विपत्र का सुईकारक बेचान पात्र, देखिए यहाँ पर तीसरे का होगा, प्राप्त करता, बी वाला यहाँ पर सही हो जाएगा दोस्तो, ठीके न, प्राप्त करता, जल्दी से बढ़ेंगे अपने, question number 4 प पता होगा, अनुग्रह दिवस के रूप में कितने दिन सुईकार किये जाते हैं, how many days are accepted as grace day, जिसको क्या कहा जाता है, grace day, 1, 2, 3, 4, very easy answer, 3 days, ठीके न, अनुग्रह दिवस के रूप में 3 दिन, 3 दिन सुईकार किये जाते हैं, next question, 5, विन में विपत्र, dash होता है, a bill of exchange is, dash, काफी बार exam में ये question आया हुआ है, पता होना चाहिए दोस्तों आपको, जबकि मैंने true false में आपको ये बताया भी है, सर्त रहित, सर्त सहित, सर्त रहित एवं शर्त सहित दोनों, इन में से कोई नहीं, right answer, a, सर्त रहित और लिखित हो कितना पैसा है, किस दिन दिया जाएगा, ये सभी लिखा होता है, अगला question, six, प्राप्य बिल एक खाता है, bills receivable is an account of, वास्तविक खाता, व्यक्तिकत खाता, नाम मात्र का खाता, उप्रोक्त में से कोई नहीं, प्राप्य बिल एक खाता है, बिल receivable is an account of, व्यक्तिकत खात, वास्तविक खाता, ठीक है, option A वालर राइट हो जाएगा दोस्तो, वास्तविक खाता, real account, ठीक है ना, real account, नेक्स्ट कोशन, 7 नंबर, विन्मे विपत्र में भुक्तान की आग्या दी जाती है, payment is allowed in a bill of exchange, देन्दार द्वारा लेन्दार को, लेन्दार द्वारा बैंक को, लेन्दार द्वारा देन्दार को, इन्मे से कोई नहीं, देखिए यहाँ पर सही आंसर 7 का बनेगा, C, ठीकें न, C वाला सही हो जाएगा, लेन्दार द्वारा देन्दार को, विन्मे विपत्र में भुक्तान की आग्या दी जाती है, लेन्दार द्वारा देन्दार को, next question 8 number प्रतिज्ग्या पत्र में पक्षकार होते हैं जिसका English होता है प्रतिज्ग्या पत्र का promissory note The parties to the promissory note are 2, 3, 4, 5 Right answer 2 प्रतिज्ग्या पत्र में कितने पक्षकार होते हैं दो पक्षकार होते हैं Question number 9 सभी question को ध्यान से देखिएगा अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को अभी लाइक कर दिजे क्योंकि आप लोग बाद में लाइक करना भूल जाते हैं और वीडियो को सेर भी कर दिजेगा अपने दोस्तों के साथ ताकि इतने important question उनको भी देखने को मिले The party who is entitled to receive the cash of a bill receivable is called वह पक्च जो प्राप्य बिल का नकद प्राप्त करने का हकदार का है कहलाता है Drawer, Dravy, Capitalist, Bank Capitalist मतलब होता है दोस्तों पूंजी दाता देखिए जो सही आंसर बनेगा option A हो जाएगा ठीक है 9 का हो जाएगा A, Drawer Question number 10 If the due date is public holiday, what will be the due date of the bill? देखिए important question है, अक्सर पूछा जाता है पर एक्चाओ में यदि नियत तिथी सावजनिक अवकास है जिस दिन भुक्तान होना है उस दिन अगर सावजनिक अवकास है तो बिल की दे तिथी क्या होगी Preceding day, following day, the same day After two days तो सही आंसर बनेगा Preceding day ठीक है, अगर मालीजे 31 को भुक्तान होना है लेकिन इस दिन किसी वज़ा से सावजनिक अवकास है कोई festival पढ़ गया तो इसका भुक्तान कब होगा दोस्तों एक दिन पहले होगा अगर इस दिन Sunday पढ़ गया तो इसका भुक्तान कब होगा आपका 29 को होगा ठीक है न, ये इस तरह से होता है मतलब कि एक दिन पहले होता है बात में नहीं होता है, पहले होता है इतना याद रखिएगा Next question, 11 Kamal draws a bill of Sahil for Rs. 3000 Kamal endorsed it to Rohan Rohan endorsed it to Rakesh The pay of the bill will be यानि Kamal draws a bill of Sahil ठीक है, 3000 रुपीज का बिल था Kamal endorsed Rohan यानि Kamal ने Sahil को एक bill दिया साहिल ने, और Kamal endorsed it, Rohan Rohan ने किसको दिया? Rakesh, तो ये payment कौन करेगा दोस्तो Rakesh ठीक है न, इसका क्या हो जाएगा सही answer Rakesh और इस PDF का last question और ये आपका है homework, इसको आपको comment करके ही बताना होगा सभी के answer comment में check करेंगे If the driver is in need of money and cannot wait till due date and receive the money from bank is called endorsement of bill, dishonor of bill, retirement of bill discounting of bill चलिए जल्दी जल्दी इसका answer सभी लोग comment करके बताएं, सभी के comment में check किये जाएंगे answer तो मिलते है नेक्ष वीडियो में वीडियो को पूरा देखने के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद उमीद करते हैं आपको वीडियो अच्छी लग रही होगी जितने भी आपको हम PDF प्रवाइट कर रहे हैं आप लोग हमें comment करके बताया करिए जिससे हमें पता चल सके कि आप लोग को अच्छे लग रहे हैं question या इससे और अच्छे hard question लेकर करके आया करें आप लोग के लिए क्योंकि जब तक आप लोग का feedback नहीं आएगा हम लोगों कैसे बता चलेगा कि आप लोग को वीडियो अच्छी लग रही है कि नहीं लग रही है और इसके पहले कि आप लोग 6 वीडियो भी देख लिजेगा most important question प्रवाइट किये गए हैं आपको और आगे भी आपको इस व बात दिजेगा वहाँ पर all कर दिजेगा इससे क्या होता है कि हम जब भी वीडियो अप्लोड करेंगे तो आपको तूरंद notification मिल जाएगा और आप लोग तूरंद देख पाएंगे दोस्तों मिलते है नेक्ट वीडियो में एक और important वीडियो के साथ टेक केर बाइबाइ